नमस्कार आरेस अन्यपुर्णा कीचिन में आपका स्वागत है आज हम क्रिछन जन्माश्टिमी के लिए मोहन थाल स्वीट बना के तयार करेंगे तो चलिए बनाते हैं हमने दो कप बेसन ले लिया है बेसन को छान कर ले लिया है ताकि इसमें कोई लंस ना रहे फिर इसमें ड अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि सभी चीजे आपस में अच्छी तरह मिक्स हो जाएं तो देखें को गया है upward 10-15 मिनट के लिए रखेंगे ताकि बेसन अच्छी तरह फोल पंदरा मिनाट हो चुका है अब हम इसे एक बार फिर से मसल लेते हैं और इसे चान लेंगे किसी बारिक चन्नी से ना चाने हमें थोड़ी सी मोटी जाली की जो चन्नी हो उसे सही चानना है तो देखिए हमने इसे चान लिया है देखिए इसमें कोई लम्स नहीं है विकुल बारिक रवे जैसा हमने इसे चान कर तयार कर लिया है विकुल रवे की तरह है अब हम कड़़ी में बचा हुआ घी गर्म करेंगे और उसी में हम डाल देंगे ये चान के रखा हुआ बेसन इन सब को मिक्स करेंगे विकुल हलवाई जैसा दानेदार बर्फी बना कर हम तयार करेंगे तो इसे हमें लगाता चलाते हुए पकाएंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे ताकि ये जले नहीं और अच्छी तरह पक जाए जैसे जैसे पके का इसका रंग भी और चेंज होता जाएग डार्क प्राउन होगा और इसमें जब इसका रंग चेंज हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे आधा कप मलाई घर की ताजी मलाई डाली है हमने आप चाहते इसकी जगह आधा कप खोवा भी डाल सकते है वन फोट कप हमने इसमें दूर डाल दिया है और इसे हमें लगाता चलाते ही रहना है पक्ते पक्ते इसका रंग चेंज हो गया है और ये विकुल हलका भी हो गया है तो देखे इसमें इस तरह इसमें जाले भी पढ़ रहे हैं अब ये पक्के तयार है अब हम गैस बन करके इसे उतार के इस तरह चरपाज मिन तक चलाएंगे ताकि नीचे जले अधर चाशनी बनाएंगे एक कप शक्कल लिया है अधा कप पाइन डालके हमें इसे एक तार की चाशनी बना गई थो गयस हम बन कर देंगे और इसे भी डाल देंगे पेशन में सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे इलाइची पाउडर भी डाल देते हैं इसे टेस्ट और अच्छा आएगा और इसे हम चलाएंगे सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे अभी ये बहुत गर्म है इसलिए पतला है जैसे जैसे थोगा ठंडा होगा तो और भी ग पत्ली है तो इसे एक बार फिर से गैस पर रखें। थ्वरा सा टाइट कर सकते हैं, अगर पहले टाइट हो चुका है तो इसे गैस पर विकुल ना रखें। अब हम इसे प्लेट में डाल देंगे और इसके उपर में ड्राइफोर्ट डाल देंगे जो पसंद है आप डाल सकते हैं और ठंडा करने के लिए हम इसे पासे 6 घंटे के लिए रख देंगे इसके बाद हम इस तरह बर्फी काट लेंगे तो देखिए हमारी मोहन थाल बर्फी खाने के लिए तयार है बिकुल टेस्टी मुह में घुल जाने वाली मोहन थाल बर्फी बनके तयार है तो आप भी जरूर इसी तरफ बनाए और कृष्ण जर्माश्टमी के दिन भोग लगाए मोहन थाल स्वीत खाने के लिए तयार है वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लिस लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइगन जुरू दबाए ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो आप तक जल से जल पहुँ सकें धन्यवाद